Gariyaband जिले के फिंगेश्वर पुलिस ने लगभग सात माह बाद मौत की गुत्थी सुलझाने कब्र में दफन अज्ञात व्यक्ति की लाश निकाली है। दरअसल इक्कीस मार्च को फिंगेश्वर के पुराना मोड़ के पास बांस नर्सरी में संदिग्ध अवस्था में आधे बोरी में भरा हुआ एक व्यक्ति की लाश मिली थी। लाश सड़ चुकी थी, इसलिए शिनाख्त नहीं हो पाया। पुलिस तफ्तीश में जुटी ही थी कि अचानक सात माह बाद महासमुंद जिले के ग्राम मुर्की से एक परिवार सामने आया, जिसका दावा है कि वह लाश नरेश टंडन का है। मुर्की निवासी गेंदू टंडन मृतक को अपना पिता होने का दावा कर हत्या की आशंका जाहिर कर जांच की मांग किया है।
वो अब घर से निकले है छः बजे से, अब दारू पियल दारू पीथे, अब दारू पियल निकले है, अब यहाँ से दारू पियल आए फिर सर ना वो घर नहीं गए और ओकर अब खोज खाज करें पता तो नहीं आज तक के हत्या के भाई है।
मेरे पिताजी नरेश कुमार टंडन पिछले पाँच वर्ष से वो उप सरपंच था। बाईस जनवरी से शाम को मेरे घर में मेरी माँ मेरे भाई लोग के साथ ऐसी दो दो बात हुआ था, तो उन लोग कुछ हुआ, उसके बाद में चला गया। उसके बाद में दो चार दिन बाद में महासमुंद थाना में एफ I R दर्ज कराया था गुम इंसान का। उसके बाद में ढूंढ रहे थे, फिर ना अचानक बात मतलब तीन मार्च को ये लाश जो है बांसरवार में मिला। ये हम लोग को पता नहीं था, उस समय lockdown का था। ऐसा लग रहा है कि हमारे पिताजी है बीस सौ परसेंट पूरा पच्चीस परसेंट पिताजी, अब डीएनए के बाद में ही पता चलेगा उसके पास उसके साथ murder हुआ है, आखिर किस कारण हुआ है ये सब चीज़। अब वो हमारे अधिकारी है पुलिस, हम लोग वही उनका मुजरिम को ढूंढना चाहते हैं।
आप लोग क्या चाहते हैं?
डीएनए के बाद में रिपोर्ट जो भी आएगा निर्णय, उसके बाद में
आपका पिताजी क्या नाम था?
नरेश।
वहीं थाना प्रभारी देववती दरियो ने कहा कि डी एन ए रिपोर्ट आने के बाद ही पुष्टि होगा।
इक्कीस मार्च को मड़वाडीह नर्स बांस नर्सरी में अज्ञात शव बोरे में भरकर मिला था, जिस पर थाना फिंगेश्वर में अपराध क्रमांक संतानवे दो हज़ार बीस धारा तीन सौ दो दो सौ एक I P C के तहत अपराध पंजीबद्ध किया गया था। दौरान विवेचना वारिसानों का पता तलाश किया गया था, अज्ञात शव प्राप्त मिला था। तो वारिसान मिला है जो ग्राम मुर्की के हैं, गेंदूराम टंडन। उन्होंने फोटो को देखकर, मृतक के फोटो को देखकर पहचाना था कि ये मेरे पिता हैं। पहचान अब डी एन ए की डी एन ए टेस्ट कराकर मैच कराया जाएगा कि उनके असली वारिसान हैं या नहीं। इस संबंध में आज कब्र खोदकर मृतक का हड्डी और दांत जब्त किया गया है। प्रथम दृष्टया हत्या था, बोरे में भरकर लाश मिला था, तो उस इस आधार पर अपराध कायम हुआ था और अब आगे जांच पर पाया जाएगा कि क्या किस आधार पे हुआ है, वो जांच आगे के विषय जांच उपरांत ही बता सकें।
बहरहाल पुष्टि के बाद मौत की गुत्थी सुलझाने की पूरी संभावना है। Gariyaband से जय विलास शर्मा, छत्तीसगढ़ vision tv.